हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके YouTube channel target With Vikash में। दोस्तों, हम यहाँ पे लेके आए हैं आपके लिए उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2023 में जो होने वाली है, जिसमें आपके बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पद आने वाले हैं। उसके लिए यहाँ पे हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर वन लेके आए हैं। ये प्रैक्टिस सेट जो दोस्तों है, ये आपके बिल्कुल एग्जाम के लेवल का है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन ऐसे भी लिए गए हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए हैं, एग्जाम्स में आपके UP Police में पूछे गए क्वेश्चन, वो भी क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं। तो आप लोग दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट को, कंप्लीट प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिए, फिर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि कितने में से आपके क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं। ठीक है, कितने क्वेश्चन सही हैं और किस क्वेश्चन में आपको डाउट है ज़रूर बताइएगा, हम डाउट क्लियर करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि आपको हम वही क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराएं जो आपके एग्जाम के लेवल के जैसे हैं और आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो। तो यहाँ पे आप लोगों ने देख ही लिया कि लाइन लिखी 2023 के पेपर में छपने वाले प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए कंटेंट जो तैयार किया जा रहा है बिल्कुल आपके लिए इंपॉर्टेंट जो कंटेंट है वही आपके लिए तैयार किया जा रहा है। तो दोस्तों आइए दोस्तों आते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे जितने भी दोस्तों विद्यार्थी हमारे चैनल पे नए हैं तो वो लोग एक बार ज़रूर दोस्तों सब्सक्राइब कर लें चैनल को और लाइक कर दें और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें कि अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 114 से स्टार्टिंग है। और शब्द में अनेकार्थी शब्द समूह का चयन कीजिए। दोस्तों यहाँ पे और जो शब्द है इसका अनेकार्थी शब्द बताना है। तो यहाँ पे देखेंगे कि जो आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं तो और शब्द के लिए क्या होता है, और जो होता है ये दूसरा तथा तथा के लिए यूज होता है। और शब्द का अनेकार्थी क्या होगा, दूसरा या तथा, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों की बात करें, यहाँ पे 115 नंबर क्वेश्चन है। आप देखेंगे इसमें क्या कह रहा है कि जो काम करना कठिन हो, जो काम करना कठिन हो वाक्यांश के लिए एक शब्द। दोस्तों आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द इसमें बताना है। तो जो काम करना कठिन हो तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, दुष्कर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दुष्कर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पे वही क्वेश्चंस का आंसर देना है। अगर कोई भी आंसर आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ऐसा नहीं कि आपका गलत हो रहा है तो आप कोशिश ना करें, कोशिश करनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, गलत हो जाएगा तो हम आपका सही आंसर बताएंगे। ठीक है, हम इसी के लिए यहाँ बैठे हुए हैं आपका सही आंसर बताने के लिए। चलिए दोस्तों, पक्षी पेड़ पर अपना बनाते हैं, सही शब्द भरिए। क्या बनाते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए पक्षी पेड़ पर अपना बनाते हैं, नीर बनाते हैं, नीम बनाते हैं, नीड़ बनाते हैं, नींद बनाते हैं। देखिए ये क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी बच्चे गलत करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर अगर आता है आप लोग तो 116 नंबर क्वेश्चन डाल के आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए। देखते हैं कितने बच्चे इसका क्वेश्चन सही करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं, इसका राइट आंसर आपका दोस्तों नीड़ है, नीड़। ठीक है, पक्षी पेड़ पर क्या बनाते हैं, नीड़ बनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे अनु उपसर्ग से बना शब्द बताना है, अनुसर्ग। तो यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखा दें, तो यहाँ पे ये देखिए ऑप्शन है आपके सामने चारों, ठीक। तो अनु से कौन सा उपसर्ग बनेगा? तो यहाँ पे अनुचर बनेगा, अनु अनुपमा बनेगा, अंतर बनेगा कि अनुत्तर बनेगा, ठीक है। तो कौन सा बनेगा आपको ये बताना है। हम्म क्वेश्चन में देख लीजिए कि नहीं तो नहीं पूछा है, हाँ उपसर्ग से बन, बन शब्द बना है, ठीक है। तो यहाँ बना शब्द बनेगा कौन सा, तो ये ऑप्शन में है, चारों ऑप्शन है, इसमें से आपको आंसर बताना है जी। तो दोस्तों इसमें अनुचर, अनुपसर्ग क्या है, अनुचर बना हुआ है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करेंगे, very important question, selected question है कि भुलक्कड़ शब्द से शब्द में प्रत्यय का प्रयोग किया हुआ है, किस शब्द का प्रत्यय हुआ है, प्रत्यय बताना है इसमें भुलक्कड़ में कौन सा प्रत्यय शब्द है। तो ये ऑप्शन है आपके सामने, भू, अक्कड़ की ड़ की भूल। तो यहाँ पे देखेंगे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें जो प्रत्यय आपका दोस्तों है ये आपका अक्कड़ होगा, क्या होगा, अक्कड़, ठीक है। भूलक्कड़ निकल रहा है ना, तो भुलक्कड़ यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। एक सौ उन्नीस में देखेंगे कि गीतांजलि का सही संधि विच्छेद क्या है। तो गीतांजलि का दोस्तों सही संधि विच्छेद बताना है। तो गीतांजलि का सही संधि विच्छेद क्या होता है, तो देखेंगे गीता प्लस अंजलि, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को सन, आप लोगों को अगर संधि विच्छेद करना नहीं आता है या किसी टॉपिक में कंफ्यूजन आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसकी विधिवत क्लास अपलोड कर देंगे कि कैसे आप संधि विच्छेद को छाटेंगे, कैसे बनाना सीखेंगे, ठीक है। सभी मिलकर स्कूल जाता है, सभी मिलकर स्कूल जाता है, वाक्य का शुद्धता शुद्ध रूप होगा। अब देखिए इसका सही सेंटेंस ये गलत लिखा हुआ है, इसका सही रूप बताना है, शुद्ध रूप बताना है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, चारों ऑप्शन आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, ये चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। अब बताइए इसमें से कौन सा सही होगा चारों में से। तो आप लोग इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही है। हाँ ये अब दिख रहा है साफ सही से, हाँ बताइए। तो इसमें देखेंगे क्या सभी मिलकर स्कूल गए, ठीक है, ये गलत है आपका। सभी मिलकर स्कूल आ, सभी मिलकर साथ स्कूल जाते हैं, ये भी गलत है। सभी मिलकर स्कूल जाते हैं, ये आपका सही है, करेक्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, करेक्ट सही है। अब रसोई घर में कौन सा समास है, तो आप लोग बताइए कि रसोई घर में कौन सा समास है। अव्ययीभाव समास है, तत्पुरुष समास है, कि द्विगु समास है, कि इंद्र समास है। तो दोस्तों आपको पता है रसोई घर में क्या है, रसोई घर में क्या है, रसोई का घर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही है, तत्पुरुष समास है इसमें, ठीक है। मैं खाता हूँ कर्मवाच्य रूप होगा। मैं इसमें मैं खाता हूँ, कर्मवाच्य रूप क्या होगा? तो दोस्तों इसमें कर्मवाच्य रूप मतलब कर्म क्या क्या खाया जाता है, नहीं खाया जाता है तो मुझसे खाया जाता है, यानी कि मुझसे खाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ये कर्मवाच्य रूप हो जाएगा। नेक्स्ट है मैं रोज पढ़ता हूँ वाक्य में क्रिया विशेषण शब्द क्रिया विशेषण का भेद है। तो क्रिया विशेषण का दोस्तों ये भेद बताना है कि मैं रोज पढ़ता हूँ, तो इसमें दोस्तों आपको बता दें कि जो कालवाचक क्रिया क्या है, कालवाचक क्रिया यानी बता रहा है कि मैं रोज पढ़ता हूँ, कालवाचक क्रिया विशेषण है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 124 नंबर बताना है कि निम्न में से योजक चिन्ह कौन सा है। तो योग योजक चिन्ह आपको तो पता होना चाहिए कौन सा है। यहाँ पे दोस्तों आप बता दें योजक चिन्ह आपको ये है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, घी के दिए जलाना मुहावरे का सही अर्थ है। तो दोस्तों आपको पता है घी के दिए जलाने यानी कि खुशी मनाना, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों देखेंगे यहाँ पे क्या है 126 नंबर क्वेश्चन, और ये आपके चारों ऑप्शन रहे कि लोकोक्ति का सामान्य अर्थ है। तो कौन सी लोकोक्ति का सामान्य अर्थ है, तो इससे बताना है लोकोक्ति का मतलब क्या होता है, ये बताना है लोकोक्ति का मतलब क्या है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए लोक की उक्ति, ठीक है, कि लोक की बातें, कि लोक की लेख, लोक की अच्छी बातें, ये तीनों ऑप्शन आपके गलत है दोस्तों। ये लोक की उक्ति यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और काफ़ी बच्चे गलत हो जाते हैं एग्जाम्स में, फिर बाद में पछतावा होता है कि इतना सिंपल क्वेश्चन हमसे गलत हो गया। तो आपको इसको ध्यान रखना है। मैं आपके लिए वही क्वेश्चन कराऊंगा जो आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं और आपके लिए सिलेक्टेड क्वेश्चन। पहले मैं प्रीवियस क्वेश्चन कुछ करा दूंगा, फिर उसके बाद में जो आपके एग्जाम्स के लेवल में जैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो क्वेश्चन। दोस्तों इसकी पीडीएफ आप कैसे प्राप्त करेंगे, तो यहाँ पर नीचे लिंक दिया गया है, टेलीग्राम लिंक दिया गया होगा, उसको आप ज्वाइन कर लें, वहाँ से हम आपको पीडीएफ वहाँ से प्रोवाइड कर देंगे। और एक आपका UP Police का स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप भी मैं बना दूंगा, आपको कल से मिल जाएगा, वहाँ पे लिंक लगा नीचे लगा दिया करूँगा, वहाँ से ग्रुप में ज्वाइन कर लेंगे। तो स्पेशल वहाँ पे कंटेंट भी आपको मिलता रहेगा पढ़ने के लिए कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या है, सिलेक्टेड टॉपिक कौन से हैं जो आप पढ़ें, अच्छे आप मार्क्स अचीव कर पाएँ। तो वहाँ पर मैं ग्रुप बना दूंगा, आप लोग जरूर ज्वाइन कर लें। जो दोस्तों अगर चैनल अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें कि एक सौ सत्ताईस नंबर क्या कहता है, चमक चमक उड़ी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, इस भेद इस भेद बताइए। ठीक है, इसमें तो भेद बता रहे मतलब कि ये कौन सा रस है, तो आपको इसमें रस की बात की गई तो भक्ति रस है, वीर रस है, हास्य रस है कि श्रृंगार रस है। तो आपको पता होना चाहिए कि तलवार की बात की जा रही है, चमक उड़ी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, यानी कि कहीं वीरता की बात हो रही है, लड़ाई की बात हो रही है, तो यानी क्या होगा, वीर रस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि चौपाई के प्रत्येक चरण में आपकी कितनी मात्राएं होती हैं, तो 16 मात्राएं होती हैं। आपको याद रखना है कि चौपाई के प्रत्येक चरण में 16 मात्राएं होती हैं। नेक्स्ट, काली घटा का घमंड घटा में कौन सा अलंकार है? आपको यहाँ पे अलंकार बताना है। तो दोस्तों काली घटा का घमंड घटा में आपका कौन सा अलंकार है, तो रट लीजिए दोस्तों अनुप्रास अलंकार। कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जो आपके पूछे जाते हैं। मैं एक वीडियो आपका ऐसा बना दूंगा कि वो अलंकार के वीडियो होंगे और उसमें मैं कम से कम पचास एग्जाम्पल दूंगा। पचास एग्जाम्पल में से ही आपके अलंकार फंस जाएंगे। आप अगर आप इस टाइप के अलंकार रट के जाते हैं तो इसी में से ही आते हैं जो आपके कई बार एग्जाम में रिपीट होते हैं बार बार क्वेश्चन। ठीक है, तो आपके ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट आपका देखेंगे कि वर्णों के कितने भेद होते हैं। तो दोस्तों वर्णों के कितने भेद होते हैं, तो आप यहाँ पे देखेंगे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 131 नंबर की बात कर लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो यहाँ पे दोस्तों आपको स्त्रीलिंग शब्द बताना है। तो 131 नंबर में तो यहाँ पे देखेंगे मालिक, मालिक स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, पाठक स्त्रीलिंग शब्द नहीं, योगिनी आपका क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है, यानी कि ये आपके तीनों गलत हैं। योगिनी आपके क्या हो जाए, सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। अब यहाँ पे आपको पुल्लिंग शब्द बताना है, नायिका है, लेखिका है, वधू है कि धावक है। पुल्लिंग पहले स्त्रीलिंग पूछा गया था, अब आपका पुल्लिंग पूछा है। तो पुल्लिंग की बात करें तो धावक आपका क्या है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट आपका शिक्षा का, शिक्षक का बहुवचन, शिक्षक का बहुवचन होगा। अब काफ़ी बच्चे इसमें गलत करते हैं, देखते हैं दोस्तों कितने बच्चे 133 नंबर तक पहुंचे हैं और क्वेश्चन कर रहे हैं। देखेंगे 133 नंबर का क्वेश्चन नंबर डाल के आपका इसका आंसर देना है कि शिक्षक का बहुवचन क्या होगा। तो दोस्तों जितने विद्यार्थी आपका शिक्षक का बहुवचन शिक्षक गढ़ कर रहे हैं वो ऑप्शन सही है, ठीक है, डी जितना लोग कर रहे हैं उनका आंसर सही है, शिक्षक गढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, यहाँ पे एक सौ चौंतीस नंबर, चौंतीस में माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा, रेखांकित में कारक है। तो आपको कपड़ा खरीदा तो आपको पता होना चाहिए कौन सा कारण है, तो, तो करण कारक है दोस्तों, कौन सा है, करण, करण, करण कारक हो जाएगा। ठीक है, आप लोग इसका मैं वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा आप लोगों को, हर टॉपिक वाइज मैं वीडियो भी आपको UP Police के लिए प्रोवाइड कराऊंगा, जो आपके लिए छोटे एक एक नंबर आपको एक एक वीडियो पक्का करा देगा। ठीक है, हर चैप्टर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आपको वही आपको क्लासेस दी जाएंगी जिससे आपके क्वेश्चन एग्जाम फंसें। यह मेरी पतंग है रेखांकित का भेद बताइए, इसमें भेद बताना है। यह मेरी पतंग है 135 नंबर। तो दोस्तों आपको यह क्या, यह मेरी बता दिया है, मेरी पतंग है नहीं कि निश्चय है, निश्चयवाचक सर्वनाम है। कैसा सर्वनाम है, निश्चयवाचक सर्वनाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे, समझदार शब्द विशेषण कौन सा भेद है? समझदार में बताना है। तो समझदार दोस्तों जो आपका विशेषण है ये गुण है एक समझदारी का, तो गुणवाचक विशेषण है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, चर्चा शब्द से बना विशेषण है, तो चर्चा शब्द से कौन सा विशेषण दोस्तों बनेगा? तो आपका चर्चा से चर्चित हो जाता है विशेषण, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, थोड़ा स्पीड से करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछे गए, हम सारे क्वेश्चन यहाँ पे लिए हैं। धातु कहते हैं, तो धातु दोस्तों किसे कहते हैं? तो धातु की बात करें तो अब आपको समझना है कि धातु यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, अब चारों में से आपको बताना है कि कौन कौन सा सही होगा। क्रिया के मूल रूप को, क्रिया के सामान्य रूप को, क्रिया के उत्तम रूप को, क्रिया के संपूर्ण रूप को। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हाँ, भूतकाल के कितने भेद होते हैं? तो भूतकाल के कितने भेद हैं? तो दोस्तों भूतकाल के जो आपके भेद हैं ये छह भेद हैं। कितने हैं? छह भेद हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब तद्भव शब्द बने हैं, तद्भव शब्द बने हैं, कैसे बने हैं? तो आपको यहाँ पे बताना है। तद्भव शब्द रट लीजिए हमेशा कि तद्भव शब्द जो आपके होते हैं संस्कृत शब्द के कुछ बदलाव से बने हैं। कैसे बने हैं? संस्कृत शब्द के कुछ बदलाव से बने हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी। तत्सम शब्द पहचानिए। अब यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा शब्द तत्सम है। तो दोस्तों रट लेना है कि निंद्रा, कान, मोर, बंदर। तो यहाँ पे निंद्रा जो है आपका तत्सम शब्द है। कैसा है? तत्सम शब्द है। नेक्स्ट, पर्याय शब्द समूहों, हाँ, पर्याय शब्द का कौन सा समूह सही नहीं है? आपको याद रखना है, समूह नीचे दिए गए हैं चार ऑप्शन में, यहाँ पे कौन सा शब्द समूह सही नहीं है बताना है। सही नहीं, सही नहीं है पूछा गया है। तो आपको याद रखना है कि सही नहीं पूछा है तो हमेशा याद रखना, देखो पाठशाला, विद्यालय, स्कूल, ये एक ही चीज़ हो गई, सही है पर्यायवाची। नारी, महिला, औरत, ये भी सही है आपका। और पहाड़, पर्वत, पुस्तक, देखिए यहाँ पुस्तक आ गया, पहाड़, पर्वत, यानी कि ये आपका गलत है। तो आपका यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आग, अग्नि, अनल, ये आपका सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका राइट नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से इनमें से सही विलोम शब्द युग्म कौन सा है? तो आपको यहाँ पे सही विलोम शब्द युग्म बताना है। तो देखिए आपको पूछा क्या है, कौन सा सही शब्द है, कौन सा युग्म जो है सही है पूछा है, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, बहुत लोग नहीं में गलती कर देते हैं, ठीक है। तो 143 में देखेंगे तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आदान प्रदान ये आपका सही लग रहा है, पहले ही ऑप्शन नंबर एक आपका सही है।
नेक्स्ट आपका जयद्रथ वध किसकी रचना है? वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि जयद्रथ वध जो है किसकी रचना है, तो दोस्तों ये आपकी मैथिली शरण गुप्त की रचना है। किसकी? मैथिली शरण गुप्त की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? तो दोस्तों ये अतीत के चलचित्र की बात कर लें तो ये आपका महादेवी वर्मा की रचना है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे देखेंगे निर्देश दिया गया है कि 140 से 150 तक के जो प्रश्न हैं उनको गद्यांश को पढ़कर आपको उत्तर देना है। तो दोस्तों एक गद्यांश को कैसे आप करेंगे, यहाँ पे गद्यांश आपको दिखा दें, ये आपका पूरा गद्यांश है और नीचे आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो आप कैसे करेंगे इनके क्वेश्चंस, मैं आपको धीरे धीरे वीडियो भी दिखा दे रहा हूँ। ठीक है, वीडियो के माध्यम से भी कर सकते हैं रोक कर। ठीक है, और आपको मैं बता दूं कैसे करेंगे, इसकी नीचे ग्रुप में लिंक दे देंगे हम, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहां से मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, वहां से आप प्रैक्टिस करके इसके आंसर बता सकते हैं। नीचे मैंने आंसर भी दे रखे हैं इस पीडीएफ में, आंसर भी दे रखे हैं कि आप लोग बाद में मैच भी कर सकें। ठीक है, आंसर भी दे रखे हैं इस पीडीएफ में, तो आप लोग इस पीडीएफ के क्वेश्चंस को सॉल्व करिए गद्यांश के, कि कितने क्वेश्चंस आप गद्यांश कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि गद्यांश दोस्तों कराएंगे तो काफ़ी फिर बड़ा वीडियो हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि कैसा ये वीडियो लगा और आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, प्रैक्टिस चाहिए कि आपको क्लास चाहिए कि कैसा वीडियो चाहिए, आप लोग एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो जितने विद्यार्थी नए हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, thanks for watching video.